Hello everyone, welcome to our new video. So HDFC Bank का क्लोजिंग क्या था देखिए, 1651 और प्रीवियस क्लोजिंग 1662। 1651 पे क्लोज हुआ है। बार बार नीचे जाके वो SPORT ले रहा है। तो सिंपल मूविंग एवरेजेस में मैंने देखा कि इसका 5 डे मूविंग एवरेज है 1643, जो बुलिश साइन दे रहा है। तो यहाँ ये वाला SPORT अगर टूटा तो भयंकर इसमें सेलिंग आएगी, जो कि जिसके प्रोबेबिलिटी मुझे 30% लग रही है। 70% चांसेस है कि ये 1643 टूटना तो नहीं चाहिए। लेकिन अब रेंज बाउंड ट्रेड कैसे पकड़ना है उसका एक एग्जाम्पल है। It is not a buy or sell recommendation. Please consult your financial advisor before buying or selling any financial instrument, right. तो 1643 अगर टूटता भी है ना, तो देखो 1634 पे 100 डेमा है। Now this becomes a very strong support again, because ये भी बुलिश साइन है। यहाँ भी माइल्ड बुलिश बुलिश सिग्नल्स आ गए क्योंकि SPORT ले रहा है स्टॉक। तो खास करके ऐसे stocks में जहाँ आपको मूवमेंट मिल रहा है और रेंज बाउंड है और नीचे के भाव पे SPORT मिल रहा है, वहाँ हम लोग पहले SPORT देख लिया 1643 और 1634। अब देखेंगे थोड़ा टेक्निकल्स में जाके इसका RSI क्या बोलता है। सब जगह bearish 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 signal, because काफ़ी करेक्शन हुआ है इस स्टॉक में। लेकिन FII का फेवरेट स्टॉक है, तो अगर FII वापस आएंगे तो सबसे पहले ऐसी ही चीज़ों में वो घुसेंगे, क्योंकि don't forget banks जो है, और इंडिया में जो सबसे बड़ी बैंक है in terms of market value वो HDFC है, और अभी अंडर वैल्यूड है। I know 4 साल से ज़्यादा चला नहीं है, बट ये क्लासिक साइंस होते हैं इस वक्त जब मार्केट में, बाज़ार में करेक्शन के बादल मंडरा रहे हैं, तो क्लासिक साइंस होते हैं उन stocks पे जो चले नहीं हैं और शायद आगे चल सकते हैं। लेकिन इसका RSI relative strength index 44 दिखा रहा है। सो जब तक ये RSI 55 60 की तरफ ना जाए, ये न्यूट्रल रहेगा, यानी साइडवेज रह सकता है। Then next is, जो मैंने मूविंग एवरेज देखा था उसमें मैं देखूं रेजिस्टेंस कहाँ पे है ऊपर, तो सिंपल मूविंग एवरेज में दिखता है कि रेजिस्टेंस है पहला, सबसे पहला 10 डेमा, जहाँ पे देखो आप देख रहे हो ना, ये क्रॉस नहीं कर पा रहा है, 2-3 दिन से कोशिश कर रहा है, ऊपर भी गया, बट 1676 पहला रेजिस्टेंस है, 1706 दूसरा, 15 डेमा और 20 डेमा, very important short term में है 20 डेमा। यानी अगर जिस दिन HDFC Bank ने 1700 ये कैश लेवल्स हैं, हाँ फ्यूचर्स का नहीं है, कैश मार्केट का भाव अभी 1652 पे है, जिस दिन ये 1700 के ऊपर क्लोजिंग देने में कामयाब हुआ 1-2 दिन कंटिन्यूसली, चलो 3 दिन कंसेक्यूटिवली, उस दिन ये 20 डेमा के ऊपर आएगा और वहाँ से आप समझ लो 1700 के ऊपर जाने के बाद वापस आपको 3, 4, 5% दिख सकता है। लेकिन अभी जहाँ SPORT लिया, अभी क्या होगा, बार बार ये प्राइस है ना 1651 का, शायद साइडवेज में 1640, फिर 35, फिर 34, जहाँ उसका स्ट्रॉन्ग SPORT है वहाँ टच करे, बार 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 टच करेगा और एक दिन फिर ऐसा न्यूज़ आएगा कि ये हो गया वो हो गया और स्टॉक ऊपर चला गया, कुछ क्वार्टरली रिजल्ट्स आ जाएंगे। 14 नवंबर का डेट है जिसमें अगेन जो दूसरा ट्रांच ऑफ MSCI rebalancing था वो HDFC bank को पैसे मिलने वाले थे, अराउंड $1.8 बिलियन इसमें आने वाले हैं। तो वो डेट 13 या 14 नवंबर की है। उसके बाद फिर इस स्टॉक में वापस एक पुल बैक आएगा। तो अभी मेरे को लगता है साइंस वही बन रहे हैं एक kind of a pull back के, बट अभी it's too early. As I said, हमेशा this is a time to track stocks and not do anything, but keep them in your watch list and consult your financial advisor. मैं आपको मिलूँगा अगले video में, तब तक के लिए कीप प्रॉफिटिंग।